मित्रों भगवत गीता के पंधरवे अध्याय का अध्यान हम समाफ्त कर चुके हैं और जैसा कि हम हर अध्याय के पश्चात करते हैं कि प्रतेक अध्याय के पश्चात हम आपको एक परीक्षा उस अध्याय को ले करके प्रदान करते हैं और यह करने के पीचे हमारा जो उद्देश होता है वो यह होता है कि इसके द्वारा आप उस अध्य कि जो सिक्षाइं हैं उसको एक बार पुनह दोहरा सके तो इस प्रकार से आप की साथ ही जो सिक्षाइं हैं वह लंबे समय तक रहेंगी तो उसी श्रंकला को आगे बढ़ाते हुए पंद्रवध्य की परीक्षा हम आज इस वीडियो में प्रदान करेंगे आप सभी से लकी ड्रॉ में सम्मेलित करेंगे और जो लकी ड्रॉ का विजयता होगा उसको निखिल भगवद गीता की एक प्रतिलिपी प्रदान करेंगे और इस कार्यों करने के लिए निखिल को बहुत-बहुत धन्यवाद तो यह जो हमारा प्रया से यह इसलिए है कि आप इन सिक्षा ही की जो परीक्षा है है वह प्रदान करता हूं इस परीक्षा में पांच प्रश्न हैं तो जो पहला प्रश्न है वह यह है कि शृक पंद्रवे अध्याए का आरंब अश्वत व्रिश।workers को लेंग कर ने करके करते हैं। तो आपको यह समझाना है कि यह जो अज्वत पीपल के एक व्रिख्ष के विचा में कहते हैं आपको ये बताना है कि ये जो व्रिख्ष है ये किस प्रकार से हमारे जीवन को दर्शाता है दूसरा जो प्रशन है इस अध्याय को लेकर वो यह है कि श्रीक्रिशन का जो लोख है उसको आलोकित करने वाला कौन है तो मैं प्रशन को पुने दोरा दूँ कि श्री कृष्ण का जो लौक है उसको प्रकाश श्रिती आलोकित करने वाला क्या है कौन है तो तीसरा प्रशन इस अध्याय को लेकर वो यह है चौथा जो प्रेशन है, वो यह है कि हमारा जीवन जो होता है, उसमें हम कुछ ग्यान प्राप्त करते हैं और कुछ भूल जाते हैं, तो यह जो हमारा ग्यान प्राप्त करना होता है और जो भूलना होता है, यह कहां से आता है, कौन इसका प्राप्त है, यह आपको बताना है, और जो पांचवा प्रशन है वो यह है कि इस संसार में जितने भी भूत ऐसे होते हैं जो कि क्षर हो जाते हैं जिनका की क्षय हो जाता है उनका क्षय किस के लिए होता है मैं प्रशन को पून दॉरा दू कि संसार में जो भी ख्षर वस्तुएं हैं उनका क्षय किसके लिए होता है तो यह पांच प्रशन थे इन 5 प्रशनों के उत्तर आप इस इमेल पर 10 अगस तक प्रदान कर दीजे यदि आप प्रदान करेंगे तो हम आपको एक Lucky Draw में सम्मेलित करेंगे और उस Lucky Draw के ज़ो विजयता होंगे उसको निखिल भगवत की प्रतलिपी पुरसकाई के रूप में प्रदान करेंगे तो निखिल को पुना है एक बार और धन्यवाद और इसके साथ हमारा पंद्रवा अध्याय का जो अध्यान है वह समाप्त हो चुका है अब मैं आपको सोलवे अध्याय के श्लोगों के बारे में अगले वीडियो से जो व्याक्या है वह प्रदान करने लगूंगा चलिए इसके साथ वीडियो को महीं पर समात करते हैं नमस्ते झाल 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 झाल